अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है दोस्तों? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे और बहुत खुश होंगे। Welcome to my channel me vlogs by Iffat and other vlog के साथ आप लोगों के सामने। अच्छा जनाब, आज के व्लॉग में मैं अपनी डेली रूटीन आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ कि मेरी डेली रूटीन में क्या काम, क्या मसरूफियात होते हैं। वही होते हैं जो सब औरतों के होते हैं, मेरे भी वही काम, वही मसरूफियात होती है। घर देखना, बच्चे देखना, घर के काम करना, फिर जो उनसे मैं फ़ारिग होती हूँ तो मैं अपने चैनल को जो है रात के टाइम जो है टाइम देती हूँ। कोई वीडियो रिकॉर्ड करनी होती है जब सब सो जाते हैं तो मैं रिकॉर्ड कर लेती होती हूँ। कोई कॉन्टेंट इस तरीके का बनाना हो या फिर जो है कोई एडिटिंग करनी हो तो जब रात को सब सो जाते हैं उस टाइम पर मैं करती हूँ। बाकी सारा दिन मेरी भी बहुत मसरूफियात रहती है। अभी जनाब मैं उठी हूँ, मैंने फ़जर की नमाज़ पढ़ी है। आप लोग भी जो लोग मुझे सुन रहे हैं प्लीज़ नमाज़ पढ़ा करें, ठीक है। फ़जर की नमाज़ पढ़ी है। मैं दिन भर के जितने भी काम हो, मेरी कोशिश होती है मैं पाँच टाइम अपने अल्लाह को याद करूँ, अल्लाह को ना मैं भूलूँ, जिसने अपनी नेमतों से इतना नवाज़ रखा है उसका शुक्र पाँच टाइम अदा करूँ। आप लोग भी जो लोग मुझे देख रहे हैं, हो सकता है मुझसे मोटिवेट होकर आप लोग भी पढ़ें। मैं भी नहीं पढ़ती थी पहले, लेकिन अब मैं लाजमी पढ़ती हूँ। मुझे अगर कोई एक आध नमाज़ मेरी छूट भी जाती है मुझे बहुत अफसोस होता है, फिर मैं उसे फ़ौरन कज़ा करती हूँ। लेकिन नमाज़ मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करती हूँ कि मैं पूरी पढ़ूँ। आप लोग भी जो लोग मुझे सुन रहे हैं नमाज़ पढ़ा करें, दुनिया के सारे काम करें, लेकिन नमाज़ को मत छोड़ें। अपने रब को पाँच टाइम याद रखा करें, उसकी नेमतों का शुक्र अदा किया करें। जितना उसने हमें दिया है उस पर राज़ी रहना, उसमें खुश रहना सीखें। अल्लाह पाक का जितना शुक्र अदा करो अल्लाह उतना अपनी नेमतों से नवाजता है। तो शुक्र लाजमी अपनी ज़िंदगी में ये लफ्ज़ रखें, बेसब्रे नहीं हो, हर चीज़ का शुक्र अदा करें, अल्लाह ताला और ज़्यादा नवाजता है। जो लोग शुक्र नहीं अदा करते हैं, जिस चीज़ के पीछे भागते रहते हैं, वो चीज़ उनसे उतनी ही दूर जाती है। पाँच टाइम रब को याद करो, उसकी नेमतों का शुक्र अदा करो, फिर वो कैसे नहीं सुनता, ये हो ही नहीं सकता। बस एक यकीन होना चाहिए, अपनी ज़िंदगी में मगन रहो, अपने काम को प्रायोरिटी दो, खुद क्या काम कर रहे हो, ना किसी के किसी मामले में पढ़ो, ना किसी के किसी झंझट में पढ़ो, ठीक है। बस अपनी ज़िंदगी में अपना एक एम बना लो, कम गैदरिंग में रखो अपनी और उसी में मसरूफ़ रहो, अपने आप को कामों में मसरूफ़ रखो। चलें जनाब, आप लोग कहेंगे ये भी भाषण देना स्टार्ट हो गई है। मैं इसलिए ये सब कुछ आप लोगों से बोला है। हो सकता है बहुत सारे लोग मुझे सुन रहे हैं, ठीक है, मेरी वजह से अगर किसी के दिल को कोई बात लग जाए, वाकई वो नमाज़ पढ़ना शुरू कर दे, तो मुझे और क्या चाहिए कि मैं किसी को मोटिवेट कर सकती हूँ। पहले मैं भी नहीं पढ़ती थी, लेकिन अब मेरी कोशिश होती है मैं पाँच वक्त की नमाज़ पढ़ूँ। कोई मेरी ज़िंदगी का ज़्यादा एम नहीं है, पाँच वक्त की नमाज़ पढ़ती हूँ, अल्लाह पाक का शुक्र अदा करती हूँ जितना उसने अता किया है। बाकी मैं अपने घर में अपने बच्चों के साथ, अपने शौहर के साथ, बस मेरी जो डेली रूटीन है वो रहती है। उसके अलावा अगर मैं वहाँ से फ़ारिग होती हूँ तो मैं अपने यूट्यूब चैनल पे कुछ ना कुछ करती हूँ, कोई वीडियो अपलोड कर देती हूँ, कुछ खाने का अपलोड कर देती हूँ, या कोई चीज़ें नई नई मुझे पता चलती हैं तो वो मैं अपने फ्रेंड्स तक पहुँचाने की कोशिश करती हूँ। बस जी जनाब, ये मेरी ज़िंदगी है और अपनी ज़िंदगी का बस यही एम रखें कि अपनी ज़ात में खुश रहें और पाँच टाइम अपने रब को याद करें, ना किसी के झंझटों में पड़ें, ना किसी से कोई इतनी ख़ास तवक्कुआत रखें, ठीक है। बस अपने रब को याद करें, अपनी फैमिली के साथ अच्छा टाइम स्पेंड करें और बस खुश व खुर्रम रहें, ठीक है। और अपने दिल को और अपने दिमाग को साफ़ रखें और हमेशा पॉजिटिव सोचें। चलें जनाब, नमाज़ मैंने पढ़ ली है और नमाज़ पढ़ के अब जो है अगला काम मैं करूँगी, अब मैं नाश्ता बनाती हूँ क्योंकि बच्चों ने स्कूल जाना है, फिर मैं उनको नाश्ता बना के उनको स्कूल के लिए रवाना करती हूँ। बाकी व्लॉग में आप लोग मेरे साथ बने रहिएगा। जिसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली सब्सक्राइब माय चैनल।
अच्छा जनाब, यहाँ जो है मैंने अपना नाश्ता बना लिया है। ये मेरी एक सिंपल सादी सी रोटी है, ठीक है। यहाँ मैंने दूध निकाल के रखा है चाय बनाने के लिए। यहाँ पे जो है थोड़ी सी थोड़ा सा मटन कोरमा पड़ा हुआ था, मटन कढ़ाई पड़ी हुई थी, वो मैं गरम कर रही हूँ अपने लिए। अपने लिए मटन कढ़ाई और सादी रोटी खाऊंगी और बच्चों के लिए जो है मैं प्याज टमाटर वाले अंडे, हस्बैंड के लिए जो है ना ये यहाँ पे प्याज टमाटर वाले अंडे बना रही हूँ। प्याज टमाटर को भून के इसके अंदर मैं अंडे ऐड कर दूँगी। साथ वाले चूल्हे पे जो है मैंने चाय चढ़ाई हुई है। बस जी जनाब, ये जो है अंडे मैं उसमें ऐड कर दूँगी, प्याज टमाटर मसाले वाले अंडे वो खाते हैं। चलें जनाब, अब यहाँ पे जो है बच्चे चले गए अपने स्कूल और हस्बैंड चले गए ऑफिस। यहाँ पे बर्तन पड़े हुए थे इतने, फिर मैंने जो है बर्तन वॉश किए हैं, अपने घर की सफाइयाँ की हैं, घर को समेटा वगैरह जो भी काम करने वाले हैं। फिर उसके बाद जो है ना मैं थोड़ा सा बच्चों के आने से पहले थोड़ा सा आराम कर लेती हूँ, अपने काम वाम ख़त्म करके। किचन जो है मेरा यहाँ पे हो गया डन, बिल्कुल साफ़ सुथरा हो गया है। अब जो है मैं थोड़ा सा सो जाऊँगी, फिर मैं उठूँगी, फिर बच्चे दोपहर में आ जाएंगे, फिर उनका खाना पीना। ये जनाब मैं जो दिखा रही हूँ डोमेक्स, ये बहुत अच्छा है। अगर आप लोग अपने चूल्हों की सफाई करना चाहते हैं तो इससे कर सकते हैं। ये वैसे वॉशरूम में भी यूज़ होता है, लेकिन इससे चूल्हे बहुत अच्छे साफ़ हो जाते हैं। जो चाय वगैरह गिरी होती है, आप इसको डाल के थोड़ी देर छोड़ दें, उसके बाद जो है ना आप उसको अच्छे से स्कॉच ब्राइट से रगड़ दें तो वो बिल्कुल साफ़ सुथरे हो जाते हैं। ये जनाब मैं सब्जियाँ लेकर आई हूँ, उठी हूँ तो बाज़ार लगा हुआ था, फिर मैंने जो है साग बनाना था, फिर मैं ये सारा साग जो है अभी लेकर आई हूँ। और अब जी जनाब इसको हम कट करेंगे, कट करके तैयार करेंगे। बस जनाब सारा सामान वगैरह जो है, अच्छा जो घर का सामान वगैरह भी लाना होता है, जैसे सब्जियां वगैरह, वो मैं ख़ुद जाके ले आया ले आती हूँ, क्योंकि हस्बैंड जो होते हैं वो सारा दिन ऑफिस में होते हैं, तो फिर अगर मैंने ख़ुद पकाना खाना करना है तो मैं सामान भी लेके आ जाती होती हूँ। अब जी जनाब मैं साग का सामान ले आई थी, फिर यहाँ पे हमने साग कट किया, साग कट करके यहाँ मैंने साग चढ़ा दिया है और साथ में जो है दूध बॉयल किया है। दूध बॉयल करने के साथ साथ जो है मैंने मक्खन बनाया है। वैसे मैं जो आप लोग साथ काफ़ी वीडियोस में शेयर कर चुकी हूँ व्लॉग्स में कि देसी घी निकालने का तरीका, देसी घी मैं किस तरीके से बनाती होती हूँ, लेकिन यहाँ पे जो है ये मैंने मक्खन बनाया है इस दफ़ा कि मैं साग के अंदर जो है ना डाल कर खाऊँगी, बड़ा मज़ा देता है। या रोटी के ऊपर लगा के जो है ना मक्खन को रख दें गरम गरम रोटी के ऊपर, वो बड़ा मज़ा देता है। और या साग के अंदर डाल के या किसी दालों के अंदर, सब्जियों के अंदर भी डाल देना आप लोग, बहुत अच्छा लगता है। तो मैं ना मक्खन की टिक्कियाँ बना के ना जो प्लेट साथ रखी हुई थी ना, वो प्लेट भर के जो है फ्रीज़ कर दूँगी, फिर एक एक टिक्की निकालूंगी और यूज़ करती रहूँगी। अच्छा जनाब, यहाँ पे जो है मैं ड्रीम पर गई थी, ड्रीम से जो है मैं ये बहुत ज़बरदस्त ज्वेलरी बॉक्स लेकर आई हूँ। और मेरी जो ज्वेलरी है ना वो अलग अलग छोटे छोटे से बॉक्सेस बना के मैंने रखी हुई थी। मैं चाह रही थी कोई इस तरीके के मुझे बॉक्स मिल जाए। हर दफ़ा जाती थी कुछ घर की डेकोरेशन का कोई और सामान ले आती थी। इस दफ़ा मैंने कहा यार अपने पे ख़र्चा करती हूँ, लेके जाती हूँ और अपनी ज्वेलरी को सेट करके रखती हूँ। यहाँ पे जनाब मैंने जो है अपनी सारी ज्वेलरी जो है सेट कर दी, अपनी रिंग्स, छोटी छोटी सी जो मेरी ज्वेलरी है जो मेरी रोज़मर्रा में इस्तेमाल होने वाली वो मैंने रख दी थी इसमें। बाकी जो सेट वगैरह है वो सारे मैंने जो है अंदर डब्बों में ही रखे हुए थे।
अच्छा जनाब, यहाँ पे जो है मैं ग्रेप फ्रूट का जूस बना रही हूँ। मैं आप लोगों को बताती चलूँ, माल्टों का सीज़न है तो विटामिन सी होता है ग्रेप फ्रूट और माल्टों में, तो बहुत अच्छा होता है। इसका जूस लाजमी पिया करें जब तक सीज़न है। ये मेरे पास बहुत अच्छा सा एक छोटा सा टप है, ठीक है, जग है, इसके ऊपर ये इस तरह जाली सी दी गई है लाल कलर की। अब देखें मैंने बीच में से कट किया ग्रेप फ्रूट को और मैं इसके ऊपर गोल गोल घुमाऊँगी, इसका सारा जूस निकल आएगा। तो मैं ये छोटा सा जो टप है इसके अंदर जो है जूस निकालती हूँ, बहुत ईजीली निकल जाता है माल्टों का या ग्रेप फ्रूट का जो भी जूस निकालना हो। यहाँ पे जनाब पुलाव बनाने की तैयारी करी हूँ, वो जो है वो लहसुन अदरक की क्यूब्स हैं जो बना के फ्रीज़र की हुई थी, निकाल के लेके आई हूँ। यहाँ पे जनाब वेजिटेबल्स, प्याज वगैरह सब कुछ कट गए, यहाँ बन रहा है वेजिटेबल्स पुलाव। और जनाब रात के टाइम जो है ये मेरे मम्मा पापा आए थे, मेरा जो बेटा है अरमान, जिसको भी हार पहना रहे हैं, इसका नाम है अरमान, इसका जो है कुरान पाक ख़त्म हुआ है तो इसकी आमीन करनी है हम लोगों ने। तो अम्मी अब्बू आए थे, इसको इसके लिए गिफ्ट वगैरह लेकर आए थे, हार लेकर आए थे इसको, फिर हम लोगों ने हार पहनाए और गिफ्ट वगैरह दिए हैं। यहाँ पे जनाब मेरी अम्मी लोग आए थे अभी रात को, तो उन्होंने अभी इसको हार वगैरह पहनाए, गिफ्ट दिए हैं, लेकिन मेरा और आसिम का भी पेंडिंग पे था, हम लोगों ने अपने बेटे को भी कुछ नहीं दिया था। यहाँ पे उनके लिए जो है मैं चाय रखी हुई है मैंने और साथ जो है स्नैक्स वगैरह तैयार कर रही हूँ। केक था, चिप्स थे, बिस्किट वगैरह थी, सारी चीज़ें थी। रात की चाय में खाना वगैरह वो खा कर आए थे, तो बस चाय का एहतमाम हमने किया था। और यहाँ पर जो है ना फिर रात को बारह बजे ना मेरे अब्बू की बर्थडे थी, फिर समझ ना आए क्या करें, तो अब्बू कहते हैं कि जो तुम लोगों ने ये जो छोटा सा हमने केक मंगवाया हुआ था इनके खाने के लिए, तो हमने जो है ना अब्बू के सामने ये वाला केक रख दिया। हमने कहा चले आप केक कट करें, बारह तो बज गए। फिर छोटी सी सेलिब्रेशन हम लोगों ने घर कर ली थी, अब्बू खुश हो गए थे। केक तो उस तरह वैसे भी हम लेकर आए हुए थे इनके खाने के लिए, इतने में अब्बू ने कहा कि मेरी बारह बजे बर्थडे है, तो हमने कहा चलो ये वाला केक अब्बू से कटवा लेते हैं। वैसे अगले दिन भी अब्बू की और जो मेरे भाई है उसकी बेटी की छोटी की सालगिरह थी, दोनों की एक ही दिन आती है, तो उनकी सेलिब्रेशन थी। आगे मैं आप लोगों से शेयर करूँगी, लेकिन हमने यहाँ पे भी जो है ना केक कटवा लिया वैसे ही खुशी सेलिब्रेट करने के लिए। ये जनाब मेरे भाई की छोटी बेटी जो मेरे भाई की बेटी है और साथ में जो है नाना अब्बू इसके अब्बू जो है उन्होंने केक कट किया है। और फिर साथ जो है हमने चाय का सामान वगैरह रख दिया, चाय वगैरह रखी है। और अगले दिन जो है इन्होंने सही अच्छी सेलिब्रेशन की थी घर में, डेकोरेशन वगैरह करा के। ये तो बस ऐसी इनकी छोटी सी खुशी थी जो शेयर की थी। अरमान की खुशी पे आए थे उसको जो है गिफ्ट वगैरह देने के लिए, कुरान पाक ख़त्म हुआ था इसलिए। बस जनाब यहाँ पे जो है फिर रात को जब सब चले गए थे तो सुबह अगले दिन नाश्ते के लिए आटा नहीं था, तो फिर रात को जनाब सब लेट गए थे। मैं यहाँ आटा गूंद रही थी और बर्तन वगैरह समेटे हैं। आटे में जो है ना मैं देसी घी ऐड करती होती हूँ और एक चम्मच नमक का डालती होती हूँ, उससे आटा बहुत अच्छा गुनता है, पराठे बहुत अच्छे बनते हैं। यहाँ पे मैं आप लोग से बहुत ज़बरदस्त स्टीमर शेयर कर रही हूँ। ये जनाब एक बहुत अच्छा सा स्टीमर है। जैसे अब सर्दियाँ हैं ना और किसी को नज़ला ज़ुकाम खांसी का मसला रहता है, मैंने ना किचन की शेल्फ़ पे ही रखा हुआ है ये। इसका पीछे स्विच लगाते हैं, नीचे टब में इसके पानी होता है और जो पानी जैसे जैसे स्टीम होता जाता है तो ऊपर से यहाँ से जो है ना इसके जो ऊपर का मुँह बना हुआ है यहाँ से धुएँ निकलना शुरू हो जाते हैं। बहुत ज़बरदस्त स्टीमर है और मुझे ये याद नहीं है मैंने लिया कहाँ से था, मैंने काफ़ी अरसे से मंगवा के रखा हुआ था ऊपर कबर्ड में, तो मैंने अब निकाला। मैंने कहा यार स्टीम वगैरह लेनी पड़ती है, नज़ला ज़ुकाम का इतना इशू हो रहा है। यहाँ पर जनाब अरमान बना रहा है फ्राइज़ और अगले दिन की बात है, दोपहर के टाइम मुझे भी लग गई थी भूख। मैंने दो ब्राउन ब्रेड के अंदर थोड़े से फ्राइज़ लेके इससे रखे हैं और अपना खाना पीना किया है।
अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है दोस्तों? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे और बहुत खुश होंगे। अच्छा जनाब, मैंने आप लोगों के साथ गिव अवे अनाउंस करना था। गिव अवे के रूल्स बहुत सिंपल है। यूट्यूब पर मैंने अभी वीडियो अपलोड की है, ठीक है, उसका लिंक भी मैंने इंस्टाग्राम की स्टोरी पे शेयर कर दिया है। मैं रिसेंट जितनी भी वीडियोस अभी जो है अपलोड करूँगी उसमें जो बंदी कमेंट सेक्शन में एक्टिव रहेगी, कमेंट करेगी, मेरी वीडियो पर लाइक करेगी, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेगी, तो गिव अवे में वही पार्टिसिपेट करेगी, वही जीतेगी गिव अवे। और गिव अवे क्या रख रही हूँ मैं, सिर्फ एक बंदी मैं सेलेक्ट करूंगी। I Q organic का फेशियल जो है वो मैं गिव अवे कर रही हूँ। अच्छा, I Q organic के फेशियल किट जो है ना, मैंने सिर्फ एक बार जब मैंने वीडियो रिकॉर्ड करनी थी, इसका एक्सपीरियंस शेयर करना था आप लोगों के साथ, तब मैंने सिर्फ इसमें से फेशियल किया था। उसके बाद ये किट मेरे पास बिल्कुल न्यू पड़ी है, तो मैंने कहा क्यों ना ये गिव अवे में दी जाए ताकि कोई और मेरी बहन जो है, कोई और मेरी दोस्त जो है इसे इस्तेमाल कर सके, किसी के काम आए। सिंपल से रूल है, कमेंट में एक्टिव रहना है, ठीक है। जो मेरी रिसेंट वीडियो है मैं खुद ही देखूंगी कि ये वाली बंदी जो है ये मेरी हर वीडियो के नीचे एक्टिव है, लाइक करती है, शेयर करती है, कमेंट करती है, तो मैं खुद उसका नाम सिलेक्ट करके अपने इंस्टाग्राम की स्टोरी पे उसे मेंशन कर दूंगी, ठीक है जनाब।
अच्छा जनाब, ये रहा I Q organic का पूरा फेशियल, जेडे रोलर है और ये सारी फेशियल किट है, ठीक है। तो अब ये उसी को मिलेगी जो मेरे कमेंट सेक्शन में एक्टिव रहेगा। बिल्कुल वैसी की वैसी ही है, सारी क्रीमें भरी हुई, मैंने बिल्कुल यूज़ नहीं किया हुआ ये फेशियल, तो मैंने कहा क्यों ना ये गिव अवे में रखा जाए, तो उसके लिए आप जो है मेरे कमेंट सेक्शन में एक्टिव रहें। क्या है? पिज़्ज़ा फ्राइज़ है यार, इस टाइम खाओगे हज़म कैसे होगा?
पिज़्ज़ा फ्राइज है।
खोल के दिखाओ, दिखाओ ना।
हाँ बस हो जाएगा। बोलो।
ओए होए यम्मी।
सब चीज़ उतर आई है।
तो जी अभी रात को हज़म नहीं होना। अच्छा जनाब, ये नेक्स्ट डे अब्बू की और मिरहा की जो है birthdaycelebration रखी थी, वहाँ जाने के लिए मैं रेडी हो रही थी। घर में ही छोटी सी सेलिब्रेशन रखी है, घर में ही इन्होंने छोटी सी डेकोरेशन की हुई थी। तो वो जो एक रात पहले केक कट किया था मेरे घर में, वो तो हमने वैसे ही खुशी खुशी अब्बू की जो है ना खुशी सेलिब्रेट की थी। असल में इनका फंक्शन था आज, इनका केक आज कट होना था। ये जनाब मिरहा की पिक्चर्स लगी हुई हैं, उसके पापा की लगी हुई हैं। छोटा सा इन्होंने जो है ना अपने टेरिस पे ही जो है डेकोरेट किया था और काफ़ी ज़्यादा लोग नहीं थे, बस हम लोग फैमिली मेम्बर्स ही थे सारे। और बस जनाब यहाँ पे जो है अब्बू का और मिरहा दोनों का केक कट किया गया है। अब्बू के भी साथ ही कर दी थी खुशी शेयर इन्होंने, क्योंकि अब्बू की भी बर्थडे उसी दिन बनती है और मिरहा की भी बर्थडे थी। पिछले साल भी इन दोनों के साथ ही सेलिब्रेट हुई थी, इस साल भी इन दोनों के साथ ही सेलिब्रेट की थी।
बस जनाब ये था मेरा का केक, ये हो गई थी माशाल्लाह से दो साल की। इसका पिछला व्लॉग भी मैंने शेयर किया हुआ है, जब हमने इसकी फ़र्स्ट birthdaycelebration की थी मेरे भाई ने, तब भी मैंने इसका व्लॉग पूरा डाला था बनाकर। ये जनाब हो गई है दो साल की और बैठ ही नहीं रही थी, इतने नखरे कर रही थी, रोना धोना लगाया हुआ था, सारे लोगों को देख के ना घबरा रही थी। बड़ी मुश्किल से इसको बिठाया है, बड़ी मुश्किल से इसकी पिक्चर्स ली हैं, इतनी मुश्किल से इसका केक कट किया। माशाल्लाह बहुत क्यूट, बहुत प्यारी लग रही थी। इसने ड्रेस जो पहना हुआ था ना, बहुत प्यारा लग रहा था। बस जनाब यहाँ पे माशाल्लाह से दोनों की, अब्बू की और इसकी होगी सेलिब्रेशन। ये अपने नाना अब्बू के पास खड़ी हुई, नाना अब्बू उसके नखरे उठा रहे हैं, मेरा ऐसे कर लो, मेरा ऐसे कर लो। ये जनाब मेरी अम्मी लोगों के ऊपर जो हैं रहते हैं, जो उनके बच्चे थे बहुत प्यारे से क्यूट से, मूसा और ईसा नाम है इन दोनों का। ये मिरहा के भी फ्रेंड हैं और मेरी बेटी आयज़ा के भी दोस्त हैं। तो आयज़ा जब जाती है ये सब मिल के खेलते हैं, वो भी आ जाते हैं अपने घर से ऊपर से ना। बस जनाब यहाँ पे जो है बर्थडे हो गई है इनकी सेलिब्रेट। अच्छा जनाब, जिसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली सब्सक्राइब माय चैनल। जल्दी जल्दी गिव अवे में पार्टिसिपेट करें। जो मेरे कमेंट सेक्शन में एक्टिव रहेगा वो ही पार्टिसिपेट करेगा। ये जनाब आयज़ा खड़ी हुई थी, आयज़ा और मिरहा। अच्छा मिरहा की जो है ना आयज़ा से बहुत बनती है मेरी बेटी से माशाल्लाह, बहुत जैसी इसको देखती है ना खुशी खुशी भाग के इसके पास चली जाती है, वरना बहुत नखरे वाली है, नहीं किसी को जल्दी मुंह लगाती है। लेकिन इससे इसकी बहुत अच्छी दोस्ती है, चुपचाप उसके पास खड़ी रहेगी, उसके साथ खेलती रहेगी, उस पर इसको बड़ा प्यार आता है माशाल्लाह। अच्छी इन्होंने डेकोरेशन कर ली थी, केक वगैरह भी बहुत प्यारा बनाया हुआ था। इसकी मम्मा पापा हैं जो कैंडल्स जला रहे थे और फिर बस कैंडल्स जलाने के बाद जनाब इससे केक कट करवा लिया। केक भी इतनी मुश्किल से इसने कट किया है, ये देखें जल्दी से बस केक पे छुरी <laughs> फेर कर और उस तरफ मुंह कर लेगी। बच्ची है ना, बस बच्चे इस तरह के होते हैं, उनको क्या पता है इन चीज़ों का। और अच्छा किसी के पास नहीं खड़ी हो रही थी। फिर आसिम वैसे ही ना ये मेरा आसिम से डरती होती, इसके पास जाती नहीं होती। आसिम ने जब इसको उठा लिया तो चुप करके खड़ी हो गई थी और सब फिर इसकी पिक्चर्स वगैरह वीडियो जो बनानी थी हमने बना ली थी। फिर शोर शराबा नहीं कर रही थी, चुप करके सहम के खड़ी हो गई थी। हाँ जी जनाब, यहाँ पे जो है रात के टाइम पर जब फारिग हो गए थे हर चीज़ से, फिर हम लोग जो है गिफ्ट वगैरह खोल के देखने लग गए थे और सब ने माशाल्लाह जो गिफ्ट दिए थे वो सब हम खोल के देख रहे थे। यहाँ पर जो मेरा छोटा वाला भाई है उसने अब्बू को मोबाइल दिया था, सबसे अच्छा वाला गिफ्ट जो है ना उसका लगा अब्बू को बहुत। उसने अब्बू के लिए मोबाइल लिया था बहुत ज़बरदस्त सा। आगे मैंने शायद वीडियो रिकॉर्ड की है, मैं आप लोगों को दिखाती हूँ।
वैसे भी बच्चे जब वालिदैन के लिए कुछ करते हैं तो उनको बहुत खुशी होती है। तो मेरे अब्बू बहुत खुश हुए कि मेरे बेटे ने मेरे लिए मोबाइल ख़रीदा है। वैसे तो अब्बू के पास था, लेकिन उसने बस गिफ़्ट के तौर पे एक और बहुत प्यारा सा मोबाइल, बहुत अच्छा सा मोबाइल जो है अब्बू के लिए लिया। अब्बू बहुत खुश हो गए। बाकी सबने भी जनाब जो गिफ़्ट किए थे, बस यहाँ पे गिफ़्ट वगैरह हम लोगों ने खोले हैं और यहाँ पे जो हो गया था सवा एक के डेढ़ बज गया था। तो फिर ये जनाब मोबाइल देख रहे हैं अम्मी अब्बू पकड़ के हाथ में, ये मोबाइल है जो मेरे भाई ने दिया था। अब्बू बहुत खुश हुए। फिर से जनाब बहुत देर हो गई थी, डेढ़ बज गया था आई थिंक सो। फिर हम सब जो है अपने घर को हो गए थे रवाना। नेक्स्ट डे जनाब हम लोगों ने अपने बेटे की खुशी की थी, ये था मोबाइल। नेक्स्ट डे हम लोगों ने जो है अपने बेटे के घर में जो है उसके लिए गिफ्ट वगैरह लेके फूल वगैरह ला के उसको पहनाने थे।
अमन इसको खोलें, कितना प्यारा कुरान पाक है माशाल्लाह।
कुरान पाक जो ख़त्म हुआ था तो हमने अपने बेटे की भी खुशी सेलिब्रेट नहीं की थी, वो तो उसके नाना नानी आए थे वो करके गए थे सेलिब्रेट।
पापा का गिफ्ट है अरमान के लिए।
अब जनाब ये हमारी तरफ से ये आसिम जो है बहुत प्यारा सा खाना काबा बना हुआ कुरान पाक लेकर आया था अरमान के लिए कि अब जो है ना अब तुम इस पर पढ़ा करोगे।
इधर से खुलेगा? क्या कहाँ से?
बहुत प्यारा था माशाल्लाह कुरान पाक, बहुत ही ज़बरदस्त बना हुआ था, ऐसा लग रहा था जैसे खाना काबा है।
यहाँ से खोलें, पहले खड़ा कर, इसको सीधा खड़ा करें। खाना काबा बना हुआ है।
नीचे इसके स्टैंड दिया हुआ था, स्टैंड पे इस तरह ये खड़ा हो जाता है और ये ऊपर इसका कवर था, कवर के अंदर से ये साइड से ना बाहर आता है, निकलता है ये वाला जो, हाँ ये ऊपर इसका जो है ना कवर है, कवर के अंदर कुरान पाक था।
खोलेगा क्या आसिम? कैसे खुलेगा? हाँ माशाल्लाह पाक है साइज़ है, पैकिंग बहुत प्यारी की हुई है।
कुरान पाक हमें बहुत अच्छा लगा, मैंने कहा बहुत अच्छा गिफ्ट लेकर आए हैं आप। अब जो है ना अरमान को हमने कहा कि अरमान इस पे पढ़ा करेगा और फिर जो है इसके बहन भाइयों ने इसको गिफ्ट दिए हैं, साथ थोड़ी तस्वीरें वगैरह बनाई हैं, ये आयज़ा ने और अफ़ान ने गिफ्ट दिया है अरमान को और हार वगैरह पहनाए हम लोगों ने।
अरमान बहुत मोबाइल।
वैसे जनाब ये छोटा सा फ़ोटोशूट फिर हमारी अपनी फैमिली का हुआ था, मैं, आसिम और मेरे बच्चे थे। खुश हो गया था अरमान ने जो है अपने पापा से कोई गाड़ी कही हुई थी कि मेरे लिए ये लेकर आइएगा, फिर आसिम जो है गिफ्ट में ये वाली गाड़ी लेकर आया है इसके लिए, साथ में कुरान पाक लेकर आया, फूल लेकर आए। फिर हम लोगों ने जो मौलवी साहब को जो चीज़ें वगैरह देनी थी, मौलवी साहब को बुलाया, दुआ करवाई है और उनको फूल वगैरह पहनाए हैं, मिठाई दी है, काफ़ी सारी चीज़ें वहाँ दी हैं जो जिस तरह देनी होती हैं, कुरान पाक वगैरह ख़त्म होता है तो इतनी डिटेलिंग में आपको बता नहीं रही। तो बस जनाब ये खुशी थी, हमने अपने बेटे की सेली बेटे की सेलिब्रेट कर ली। फिर जनाब हम लोग जो है रात को थोड़ा बाहर डिनर करने चले गए थे। फिर अब ये जो है जनाब यहाँ पे हम लोग रात को डिनर के लिए बाहर गए हैं और ये देखें ना मेरी और आयज़ा की, और ये अपने पापा के साथ है आयज़ा। बस जनाब यहाँ पे हमने खाने पीने का ऑर्डर दे दिया था। खाने पीने में हम लोगों ने जो है फ़िश मंगवाई थी। मैं जो है ना स्पेशल फ़िश खाने के लिए गई थी क्योंकि अब सर्दियों का मौसम है, फ़िश बहुत मज़े की लगती है। हम लोगों ने फ़िश खाई है और साथ में जो है पिज़्ज़ा मंगवाया था और गुलाब जामुन थे और वहाँ केक और चाय वगैरह पिए। फिर हम लोगों ने फिर जो जनाब हम लोग अपने घर के लिए निकल गए थे। बस ये था हमारा व्लॉग। I hope so आप लोगों को पसंद आया होगा। नेक्स्ट व्लॉग इंशाल्लाह मैं बहुत जल्दी आप लोगों से शेयर करूँगी। जिसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया kindly subscribe my channel. Okay जी, अल्लाह हाफिज़।